कहते हैं कि लाइफ में सक्सेस का शॉर्टकट नहीं है, लेकिन काम का शॉर्टकट ज़रूर होता है। मतलब आप जो काम कर रहे हो कंप्यूटर पे, उसमें अगर आप कीबोर्ड के शॉर्टकट कीज यूज़ करके काम करते हो तो आपका काम फास्ट होता है और फिर आपका प्रमोशन भी फास्ट होता है, फिर आपकी सैलरी इंक्रीमेंट भी फास्ट होती है। तो सारी चीज़ें फास्ट करने के लिए आपको फास्ट काम करने के लिए बेसिकली कीबोर्ड की शॉर्टकट कीज पता होनी चाहिए। और ऐसे एक photoshop सॉफ्टवेयर के कीबोर्ड की शॉर्टकट कीज अगर आपको पता करनी है तो ये वीडियो आपको पूरा देखना है। मैं लेके आया हूँ डिटेल photoshop की पूरी शॉर्टकट कीज जो आपको जरूर पता होनी चाहिए। real tutorial चैनल पे मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ। अगर आप इंटरेस्टेड तो वीडियो एंड तक देखिएगा। Let's begin. तो दोस्तों चलिए यहाँ पे photoshop का नया वर्जन मैंने अपने कंप्यूटर पे ओपन किया और सबसे पहली शॉर्टकट की मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा, अगर आप photoshop में कोई इमेज ओपन करना चाहते हो तो आप उसके लिए प्रेस कर सकते हैं कीबोर्ड के ऊपर कंट्रोल ओ बटन। जैसे आप कंट्रोल ओ बटन प्रेस करोगे आपको ये डायलॉग बॉक्स मिलता है ओपन वाला। यहाँ पे आप देख सकते हैं ओपन करके लिखा हुआ आ रहा है, राइट। सो आप यहाँ से इमेज सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि मैंने एक इमेजेस फोल्डर ही सेलेक्ट करके रखा है, ये फोटोज फोल्डर है मेरा। तो इसमें से मैं कोई भी इमेज ओपन करना चाहता हूँ, सपोज मैं यहाँ पे क्लिक करना चाहता हूँ, ये इमेज मैं ओपन करना चाहता हूँ, तो मैं क्लिक करके उसे ओपन करूँगा, इमेज आपके सामने ओपन हो जाएगी, राइट। और अगर आप इस इमेज को क्लोज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको क्लोज बटन दिखाई देता है, डायरेक्टली आप माउस से यहाँ से क्लोज कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए भी शॉर्टकट की है कंट्रोल डब्ल्यू। कंट्रोल डब्ल्यू से वो इमेज आप आसानी से क्लोज कर सकते हैं। Control O open, control W close, right, याद रखना है। कंट्रोल ओ ओपन के लिए ये देखिए कंट्रोल ओ बटन में प्रेस करूंगा, ये ओपन का डायलॉग बॉक्स आता है, कंट्रोल डब्ल्यू प्रेस करने से इमेज क्लोज हो जाता है। और अगर मुझे एग्जिस्टिंग इमेज नहीं ओपन करनी, मुझे ब्लैंक कैनवास ओपन करना है photoshop के अंदर, ब्लैंक इमेज, ब्लैंक कैनवास, तो उसके लिए कंट्रोल एन शॉर्टकट की याद रखना है। कंट्रोल एन जैसे आप प्रेस करोगे यहाँ पे ऑप्शन आता है आपको कि न्यू डॉक्यूमेंट आपका कैसा चाहिए, कौन से साइज़ का चाहिए, फोटो के अलग अलग साइज़ मिल रही है, प्रिंट के अलग अलग साइज़ मिल रही है, आर्ट एंड इलस्ट्रेशन के अलग अलग साइज़ मिल रही है। कोई भी एक साइज़ सेलेक्ट कीजिए, क्रिएट बटन पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे वो क्रिएट हो जाएगा न्यू ब्लैंक कैनवास। इसे भी आप कंट्रोल डब्ल्यू बटन से क्लोज कर सकते हैं, राइट। तो आपको ये पता चला कि भाई कंट्रोल ओ से ओपन होता है, कंट्रोल एन से न्यू डॉक्यूमेंट यहाँ पे क्रिएट होता है और कंट्रोल डब्ल्यू से क्लोज होता है। अब अगर आप कोई भी इमेज ओपन कर लेते हैं, कंट्रोल ओ, मैं एक यहाँ पे इमेज ओपन करूँ, जैसे ये मेरा एक थंबनेल इमेज है, यहाँ पे ट्विटर से यूट्यूबर आपको दिखाई दे रहा है। मेरी यूट्यूब की जर्नी इस कैमरे से शुरुआत हो गई थी दोस्तों, और अब मेरे पास इतने सारे सिल्वर बटन और गोल्ड बटन भी है। अगर इसके बारे में और डिटेल में जाना चाहते हो तो मेरा लर्न मोर चैनल है, जिसके ऊपर मैंने ऑलरेडी मेरी यूट्यूबर बनने की कहानी ये वीडियो डाल दिया है। लर्न मोर चैनल पे जाके विजिट करो और देख लो, इस चैनल को भी सब्सक्राइब करो। बहुत सारे कंप्यूटर के टिप्स एंड ट्रिक्स यहाँ पे भी सीखने मिलेंगे और 1.1 मिलियन सब्सक्राइबर है भाई इसके, तो ज़रूर जाके इस चैनल को भी चेक करना अगर आपने अभी तक चेक नहीं किया है तो। फिलहाल मैं आपको बताऊँ कि भाई इस इमेज को मैंने ओपन किया और मैं चाहता हूँ इसका कोई पार्ट जूम करना, जैसे ये सिल्वर बटन पे जो नाम लिखा है वो मैं पढ़ना चाहता हूँ जूम करके। सो कंट्रोल बटन प्लस करूँगा, control plus, control button press करके प्लस बटन प्रेस करूँगा कीबोर्ड पे, लेकिन ये नीचे जा रहा है तो मैं कीबोर्ड के ऊपर स्पेस बटन होल्ड करूंगा। याद रखिए स्पेस बटन होल्ड करना है और आप इस तरह से इसे ऊपर ले सकते हैं।
होल्ड डाउन स्पेस बटन और देखिए हैंडी टूल आता है, फिर आप इसे ले सकते हैं। ये देखिए लर्न मोर चैनल को वन मिलियन सब्सक्राइबर का ये मिला है गोल्ड बटन। सो आपको ये यहाँ पे पता चला होगा। कंट्रोल माइनस से आप जूम आउट कर सकते हैं। देखिए कंट्रोल माइनस से जूम आउट होता है इमेज। देखिए control minus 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 minus, control plus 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 plus, zoom in, tutor से यूट्यूबर, राइट। तो अभी मुझे क्या करना है, बेसिकली कंट्रोल माइनस से मैंने बहुत छोटा कर लिया, अब मुझे फटाक से बड़ा कर देना है, तो कंट्रोल जीरो यानी fit on screen, control zero याद रखिए, कंट्रोल माइनस से आपने छोटा किया, कंट्रोल प्लस नहीं करना है, कंट्रोल जीरो करना है, डायरेक्टली वो फिट ऑन स्क्रीन हो जाएगा। लेकिन इसकी एक्चुअल साइज जो है उसके हिसाब से मुझे इसे फिट करना है, तो मैं कंट्रोल अल्ट जीरो, ये नेक्स्ट शॉर्टकट की याद रखिए, कंट्रोल अल्ट जीरो, ये इसकी एक्चुअल साइज के हिसाब से, ये देखिए इसकी एक्चुअल साइज बहुत बड़ी है, मतलब one nine two zero one zero eight zero इतना इसका क्वालिटी है इमेज का, तो इसलिए ये इतना बड़ा हो रहा है। तो एक काम करता हूँ, मैं कोई दूसरी छोटी इमेज ओपन करता हूँ, एक मिनट के लिए इसे बंद कर देता हूँ। तो इसमें मैं कोई छोटी इमेज ओपन करता हूँ, जैसे ये वाली इमेज मैंने ओपन कर ली, ये थोड़ी सी छोटी है इमेज, अभी आपको दिखाई दे रहा है। जब मैं कंट्रोल जीरो करता हूँ तो ये बड़ा हो रहा है, लेकिन कंट्रोल अल्ट जीरो कर रहा हूँ तो उसके एक्चुअल साइज में वो आ रहा है, दिखाई दे रहा है। कंट्रोल जीरो बड़ा, कंट्रोल अल्ट जीरो छोटा हो रहा है। तो इस तरह से कंट्रोल अल्ट जीरो से क्या हो रहा है कि एक्चुअल पिक्सल साइज जितनी है उसके हिसाब से उसका जूमिंग आएगा। कंट्रोल जीरो से फिट ऑन स्क्रीन होगा, कंट्रोल माइनस से जूम आउट होता है, कीबोर्ड पे कंट्रोल बटन प्रेस करके ये सारी चीज़ें करनी है, और कंट्रोल प्लस से जूम इन होता है। सो कंट्रोल के ऊपर आपका कंट्रोल होना चाहिए, तो आप बहुत सारे शॉर्टकट की जानने वाले हो। अब आगे की शॉर्टकट के लिए मैं फिर से एक इमेज यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ, फटाफट कोई भी इमेज ओपन कर लो, ये वाली इमेज ओपन कर लेता हूँ। अब मैं यहाँ पे प्रेस कर रहा हूँ कंट्रोल और इन्वर्टेड कोमा, जैसे मैं प्रेस करूंगा यहाँ पे ग्रिड आ रही है, दिखाई दे रहा है, ये सारी की सारी ग्रिड यहाँ पे ओपन होगी। अगर आपको ग्रिड से कुछ चीज़ें अलाइन करनी है तो आप यहाँ पे ग्रिड शो कर सकते हैं इमेज के ऊपर। कंट्रोल और इन्वर्टेड कोमा दोबारा प्रेस कीजिए, देखिए इससे शो और हाइड ग्रिड हो जाता है। अच्छा, अगर आप कंट्रोल सेमी कॉलन प्रेस करते हो तो यहाँ पे गाइड हाइड और शो होगा, लेकिन गाइड अभी हमने ऐड ही नहीं किया, तो उसके लिए हमें यहाँ पे गाइड ड्रैग करके रखना होगा। ये देखिए ऊपर से आप स्केल के ऊपर से माउस पॉइंटर से ऐसा ड्रैग करके यहाँ पे गाइड्स रख सकते हैं अगर आपको कुछ मार्किंग करना है इमेज के ऊपर। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं टूल बार के इधर लेफ्ट साइड में स्केल आ रहा है ना, उससे भी ड्रैग करके वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल गाइडलाइन ले सकते हैं आप। तो मैं यहाँ पे स्केल से ड्रैग करना है आपको, क्लिक एंड ड्रैग करना है लेफ्ट बटन, और ये गाइड आ गया। अब कंट्रोल सेमी कॉलम प्रेस करोगे गाइड गायब, control semicolon guide show, hide show, hide show, है ना interesting shortcut keys. Control semicolon से गाइड हाइड और शो होती है। अच्छा, आप गाइड को लॉक करना चाहते हैं तो भी लॉक कर सकते हैं। अभी देखिए ना, ये गाइड इधर उधर मूव होते हैं, राइट, ऐसे मूव हो रहे हैं, लेकिन मैं गाइड फिक्स पोजीशन पे रखना चाहता हूँ, ये मूव नहीं होना चाहिए माउस पॉइंटर से बिल्कुल भी। माउस पॉइंटर इसके ऊपर लेके ये मूव कर पा रहा हूँ मैं अभी, लेकिन मैं इसे मूव नहीं करना चाहता हूँ, सारे गाइड लॉक करना चाहता हूँ। तो मैं कंट्रोल सेमी कॉलन की जगह कंट्रोल अल्ट सेमी कॉलन दबाऊंगा, क्योंकि कंट्रोल सेमी कॉलन से तो हमने देखा गाइड हाइड और शो हो रहे थे। मैं कंट्रोल अल्ट और सेमी कॉलन दबा दूंगा और जैसे ही मैं माउस पॉइंटर इसके ऊपर लेके आऊंगा अब ये मूव बिल्कुल नहीं होगा। कंट्रोल अल्ट सेमी कॉलन दबाने से फिर से अनलॉक हो जाएगा। ये देखिए अभी इधर मूव हो रहा है, अनलॉक हो रहा है, और कंट्रोल अल्ट सेमी कॉलन कीजिए फिर से ये लॉक हो गया। तो आपको गाइड हाइड और शो करना भी पता चला है कंट्रोल सेमी कॉलन से, और कंट्रोल अल्ट सेमी कॉलन से उसे लॉक अनलॉक भी कर सकते हैं। ग्रेट, अब आगे की शॉर्टकट की तरफ बढ़ते हैं।
अब आगे एक shortcut की control H extras. Control H में यहाँ पे क्या होता है कि बेसिकली अगर आपने यहाँ पे ग्रिड भी शो कर ली है, दिखाता हूँ मैं आपको, कंट्रोल इन्वर्टेड कोमा में प्रेस करो, ग्रिड भी शो है, गाइड भी शो है। कंट्रोल एच बटन प्रेस करता हूँ मैं, ये दोनों भी ग्रिड और गाइड एक साथ गायब करने का काम ये करता है। ये ग्रिड और गाइड एक्स्ट्राज में आते हैं और ये दोनों भी एक्स्ट्रा चीज़ें हमें एक साथ हटानी है तो कंट्रोल एच बटन, फिर से शो करनी कंट्रोल एच, मतलब आपको ग्रिड के लिए अलग प्रेस करो, गाइड के लिए अलग प्रेस करो, इससे अच्छा आप कंट्रोल एच बटन प्रेस करो, दोनों भी एक साथ गायब, दोनों भी एक साथ आ जाएंगे। तो आपके ऊपर एक गाइड हाइड करना है या फिर ग्रिड हाइड करना है या दोनों एक साथ हाइड करनी है। अब क्या होता है कि अगर आपने इमेज पे एडिट कर लिया, सपोज यहाँ पे इमेज के ऊपर हमने कुछ काम कर लिया, यहाँ पे इमेज पे काम करना शुरू कर लिया, यहाँ से इसे ड्रैग करके नीचे ले लिया, फिर यहाँ पे नीचे रख दिया और कुछ और काम कर लिया इसके बाद भी हमने, लेकिन अगर मुझे यहाँ पे अभी अंडू करना है, ये जो स्टेप्स मैंने किए, तो मैं कंट्रोल जेड बटन प्रेस करूंगा। कंट्रोल जेड एक बार अंडू हो रहा है, control Z undo, control Z undo, control Z undo, control Z undo, undo undo undo. लेकिन रिडू करना है तो कंट्रोल वाई नहीं, यहाँ पे याद रखिए, control shift Z, control shift Z. आगे जाना है तो फिर से देखिए कंट्रोल शिफ्ट जेड। जो अंडू किया उसे रिडू करने के लिए, अंडू पांडू तो पता है ना, सॉरी अंडू रिडू पता है ना, अंडू पांडू तो नाना पाटेकर जी बोलते हैं, हम यहाँ पे अंडू रिडू बोलेंगे। अंडू रिडू मतलब control Z Z Z Z Z और कंट्रोल शिफ्ट जेड मतलब रिडू। याद रखिए कंट्रोल वाई नहीं है, कंट्रोल वाई माइक्रोसॉफ्ट में होता है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वर्ड में होता है, और कंट्रोल शिफ्ट जेड photoshop में होता है। अंडू के लिए कंट्रोल जेड ही है, यहाँ पे मल्टीपल टाइम्स अंडू आप कर सकते हैं। हाँ, पुराने photoshop में वहाँ पे कंट्रोल अल्ट जेड करना पड़ता था मल्टीपल अंडू के लिए, यहाँ पे वैसा नहीं है, मल्टीपल अंडू के लिए एक ही shortcut की है कंट्रोल जेड जेड जेड, और रिडू के लिए कंट्रोल शिफ्ट जेड, ये याद रखना है, control Z undo, control shift Z. नए सॉफ्टवेयर में control shift Z redo. Great, अब आगे बढ़ते हैं। आगे की shortcut की कंट्रोल आर, रूलर को हाइड और शो करना। ये देखिए कंट्रोल आर रूलर आपको गायब होते हुए दिखाई दे रही है यहाँ पे। अगर आपको गायब करनी है तो कंट्रोल आर प्रेस कीजिए, ये रूलर है ना, ये स्केल। एक मिनट, मैं यहाँ पे इमेज को इस तरह से लेके आता हूँ और अभी आपको दिखाई देगा कंट्रोल आर से क्या हो रहा है। स्केल हाइड और शो हो रही है कंट्रोल आर, ये देखिए फोकस में भी दिखाऊंगा मैं आपको अभी। कंट्रोल आर, राइट, यहाँ पे आपको पता चल रहा है कि भाई इसकी स्केल गायब हो रही है और स्केल दोबारा यहाँ पे शो हो रही है। अब क्या होता है, कई बार हम इमेज को दूसरे इमेज के ऊपर लेके जाते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे एक और इमेज ओपन कर ली, सपोज मैंने कौन सी इमेज, ये छोटी इमेज ओपन कर ली। अब ये छोटी इमेज मुझे क्या करना है, इसे मैंने साइड में रख दिया, इसके ऊपर लेके आना है, तो मैं ऐसे ड्रैग करके लेके आता हूँ, नो प्रॉब्लम। लेकिन इसकी साइज़ मुझे थोड़ी सी एडजस्ट करनी, कम करनी, यहाँ पे कॉर्नर में लगा देनी है, तो मैं कंट्रोल टी बटन प्रेस करूँगा। कंट्रोल टी से ट्रांसफॉर्म होता है, कंट्रोल टी ट्रांसफॉर्म, ये याद रखिए। अब यहाँ पे कंट्रोल टी प्रेस करने के बाद आपको पॉइंट मिलते हैं, कॉर्नर पॉइंट, और इसे आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे आप शिफ्ट बटन प्रेस करोगे तो ये पॉइंट इस तरह से आप मतलब चेंज कर सकते हैं। शिफ्ट नहीं प्रेस करोगे तो ये प्रोपोर्शनल रहेगा, और शिफ्ट प्रेस करोगे तो इसका प्रोपोर्शनलिटी चला जाता है। ये नए वर्जन में याद रखिए। पुराने वर्जन में आप जब कंट्रोल टी बटन प्रेस करते हो तो आपको शिफ्ट बटन प्रेस करके इसकी साइज़ कम करनी पड़ती है, तभी वो प्रोपोर्शनली रहता है। याद रखिए प्रोपोर्शनली अभी कम हो रहा है ना, मतलब विड्थ और हाइट। और वहाँ पे अगर आप विदाउट शिफ्ट करते हो पुराने वर्जन में तो इस तरह से होता है कुछ इस तरह से, तो वो शिफ्ट वहाँ पे कंपलसरी, लेकिन नए वर्जन में कंट्रोल टी प्रेस करो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ही ड्रैग करो उसे। तो कोई भी इमेज किसी भी इमेज के ऊपर आप ड्रैग करके जब लेके जाते हो तो कंट्रोल टी ट्रांसफॉर्म पॉइंट मिलते हैं आपको, और उससे आप इमेज को रोटेट और कम ज़्यादा साइज कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब क्या होता है कि मुझे इस इमेज को सिलेक्ट करना है पूरा का पूरा, तो कंट्रोल ए बटन से मैं इसे सिलेक्ट कर सकता हूँ। देखिए पूरा इमेज सिलेक्ट करने के लिए कंट्रोल ए बटन प्रेस कीजिए। यहाँ पे देखिए नाचने वाली चींटी आ रही है, यानी कि सिलेक्शन लाइन आ रही है, सिलेक्शन लाइन सिलेक्शन डॉट्स वहाँ पे घूमते हुए दिखाई दे रहे हैं, राइट, डांसिंग एंड्स इसे बोल सकते हैं हम लोग। तो ये जो दिखाई दे रहा है सिलेक्शन लाइन यहाँ पे है, यानी कि पूरी की पूरी इमेज सिलेक्ट हो गई। कंट्रोल ए से पूरी इमेज सिलेक्ट होती है। हाँ, अगर आपने सपोज इतना ही सिलेक्ट किया रेक्टेंगल टूल से और बाद में आप कंट्रोल ए बटन प्रेस करते हो तो भी आपको दिखाई दे रहा है वो सिलेक्शन पूरा का पूरा ले रहा है। कंट्रोल ए सिलेक्ट ऑल और कंट्रोल डी सिलेक्शन रिमूव होगा, डी सिलेक्ट। याद रखिए कंट्रोल ए से सिलेक्ट ऑल होता है, कंट्रोल डी से डी सिलेक्ट होता है। अगर आपने इतना भी सिलेक्ट किया इसे भी रिमूव करना है तो कंट्रोल डी से आप इसे रिमूव कर सकते हैं। देखिए कंट्रोल डी, लेकिन आपने उसे कंट्रोल डी कर दिया, आपको दोबारा उसे सिलेक्ट करना है तो control shift D reselect, control D से डी सिलेक्ट, ध्यान से सुनिए, और कंट्रोल शिफ्ट डी से रीसिलेक्ट, दोबारा selection. So control D deselect, control shift D reselect and control shift I select inverse, control shift I select inverse. ये देखिए क्या हो रहा है, फिर से मैं बताता हूँ। कंट्रोल जेड, ये देखिए कंट्रोल शिफ्ट और आई प्रेस करूंगा, जो सिलेक्शन है उसके अपोजिट का सिलेक्शन हो गया। अभी आपको कैसे पता चलेगा ये, again I have to take one more image और मैं उसके ऊपर आपको दिखाना चाहूँगा। सपोज ये मैंने ओपन कर लिया इमेज, ये है photoshop, हर कोई सीख पाएगा। अब ये photoshop कैसे सीख पाएगा मैं आपको बताना चाहूँगा। हमारा एक कोर्स है photoshop का जो कि आपको ज़रूर चेक करना चाहिए लर्न मोर प्रो डॉट कॉम के ऊपर। जी हाँ, लर्न मोर प्रो डॉट कॉम या Learn More App को आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं, दोनों एक दूसरे के साथ इंटरलिंक है। आप यहाँ पे आइए, वेबसाइट पे या ऐप पे आइए और यहाँ पे बहुत सारे कोर्सेस है, जैसे यूट्यूबर बनने के लिए है, एक्सेल में मास्टरी करने के लिए है और टैली में मास्टरी करने के लिए, और फिलहाल तो photoshop में मास्टरी हमें करना है। तो यहाँ पे आपको photoshop फुल कोर्स मिल जाएगा जो कि ऑफर में बहुत सारे लोगों ने इनरोल किया और 56 लोगों ने अच्छा रिव्यू दिया है, 4.5 पर स्टार रेटिंग यहाँ पे अवेलेबल है और बहुत सारी चीज़ें इसमें सिखाई गई है photoshop में एक्सपर्ट बनने के लिए। सारे टूल्स यहाँ पे photoshop के मैंने बताया, लगभग advance crop tool, eraser tool, gradient tool and everything. Like हम photoshop के अंदर हम पोस्टर कैसे क्रिएट कर सकते हैं, एक्शन सेटिंग्स क्या होती है, स्मार्ट ऑब्जेक्ट कैसे क्रिएट किए जाते हैं और ढेर सारी चीज़ें। अगर आपको photoshop में बेसिक से लेकर Advance चीज़ें सीखनी है so go for this course. बहुत ही कम फीस में ये कोर्स अवेलेबल है, तो क्यों ना आप आज ही जाकर ऐप पे चेक करें, Learn More App डिस्क्रिप्शन में लेके या learn more pro dot com website. हज़ार लोग लगभग इनरोल कर चुके हैं।
अब आपकी बारी है। फिलहाल तो ये इमेज जो हमारे पास आई है, इस इमेज में से कुछ पोर्शन मैं लेना चाहता हूँ, लेकिन मैं क्या करना चाहता हूँ, इस इमेज को छोड़ के बाकी का पोर्शन लेना चाहता हूँ। तो मैंने इसे सिलेक्ट कर लिया है। तो मैं अभी प्रेस करूँगा कंट्रोल शिफ्ट आई, यानी सिलेक्ट इनवर्स। अब मूव टूल पे क्लिक करके इसे ड्रैग करूँगा यहाँ पे, तो ये देखिए अब क्या हो गया, वो इमेज गायब है। दिखाई दे रहा है आपको, ये ये पर्टिकुलर यहाँ की इमेज गायब हो चुकी है, राइट। वहाँ की इमेज इसलिए गायब होगी क्योंकि हमने इसे सिलेक्ट किया पहले और कंट्रोल शिफ्ट आई से सिलेक्ट इनवर्स कर दिया। तो आपको सिलेक्ट इनवर्स तो डेफिनेटली समझा होगा, कंट्रोल डी भी समझा होगा, कंट्रोल शिफ्ट डी भी समझा होगा और कंट्रोल ए भी समझा होगा। अब हम आगे की शॉर्टकट की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन इसके लिए कुछ खास इमेज और एक ओपन कर लेते हैं। हम कोई अलग इमेज ओपन कर लेते हैं। उस इमेज को देख के हम बोर हो गए तो इनको लेते हैं, ये मैडम जी को लेते हैं। तो चलो यहाँ पे एक्स्ट्राज पहले से आ रहा है, कंट्रोल एच बटन करके उसे हाइड कर सकते हैं आप, या कंट्रोल सेमी कॉलम प्रेस करके हाइड कर सकते हैं। यहाँ पे इमेज आपके सामने आ चुकी है। तो अब क्या करेंगे, इसे हम लिक्विफाई करना चाहते हैं, तो मैं कंट्रोल शिफ्ट और एक्स बटन प्रेस करना चाहूँगा। जैसे मैं control shift X button press करूँगा, मेरे सामने एक और स्क्रीन आएगी लिक्विफाई की। अब ये लिक्विफाई में होता क्या है, यहाँ पे फेस अवेयर लिक्विफाई मिलता है, क्योंकि ये फेस इमेज है ना, तो फेस अवेयर लिक्विफाई आपको मिल जाता है साइड में। अब यहाँ पे आइज के साथ, नोज के साथ आप काम कर सकते हैं। ये नए वर्जन में होता है, याद रखिए दोस्तों, फेस अवेयर टूल। और यहाँ पे आप कैसे काम कर सकते हैं, देखिए आईज और नोज के साथ, और यहाँ पे पॉइंट्स भी आते हैं, आप इन्हें पॉइंट्स को खींच के चेहरे को ऐसा कर सकते हैं। देखिए इनको थोड़ा सा पतला बनाना है, इनको थोड़ा सा मोटा करना है, आप यहाँ से कर सकते हैं। ये पॉइंट्स मिलते हैं ना फेस के, इनसे आप इनकी स्माइल कम ज़्यादा कर सकते हैं, इनके चेहरे के एंगल बदल सकते हैं, नाक को थोड़ी सी छोटी कर सकते हैं, जो चाहिए वो कर सकते हैं। ये फेस लिक्विफाई का टूल है, स्माइल बढ़ाना, छोटी करना, या फिर आंखों के साथ भी छेड़खानी कर सकते हैं बेसिकली। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इनकी आंखों को लंबी की, आंखों को थोड़ा सा टेढ़ा कर रहा हूँ मैं। अगर मैं इसे जूम करके दिखाऊँ तो मैं आपको पता चल जाएगा, ओह क्या बात है, ओह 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 क्या कर रहे हैं हम इसके साथ। तो ये सारी चीज़ें एक बार ज़रूर करके देखिए। लिक्विफाई मेरा एक फेवरेट टूल है जिसमें आप अपने फेस को पूरा पूरा, अपने मतलब किसी के भी फेस को बदल सकते हैं, और आईज, नोज और इसके साथ यहाँ से भी काम कर सकते हैं इन पॉइंट्स के साथ। यहाँ से देखिए, जैसे मैं ये पॉइंट्स कम ज़्यादा करूँगा, राइट साइड में आपको पॉइंट्स दिखाई दे रहे हैं। ये आई डिस्टेंस को कम ज़्यादा करूँगा तो ऊपर इमेज के ऊपर नोटिस कीजिए कि क्या हो रहा है। आई डिस्टेंस, राइट, आई एक दूसरे की तरफ क्लोज आ रहे हैं, दूर चले जा रहे हैं। नोज के साथ क्या हो रहा है देखिए, ये भी लंबा हो रहा है और स्माइल भी बढ़ाना है, छोटी करना है, हर एक चीज़ को ट्रैक करता है photoshop. भाई ये एआई टूल है photoshop का, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इंटेलिजेंट है भाई photoshop इंटेलिजेंट। लेकिन इसे लाने के लिए शॉर्टकट की है कंट्रोल शिफ्ट और एक्स। लिक्विफाई टूल ओपन होता है। ये आप फेस फेस वाली इमेज पे अच्छे से करेंगे तो अच्छा रहेगा, कोई सीनरी पे करेंगे तो कुछ अलग तरीके से दिखाई देगा। ये फेस ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाता है, फेस वन फेस टू अलग अलग इमेजेस ज़्यादा रहेंगे तो उसमें दो दो फेस रहेंगे तो वो डिटेक्ट हो जाएंगे। So this is about the control shift X liquify shortcut key. अब मैं क्या करना चाहता हूँ, इस इमेज के ऊपर कुछ काम करना चाहता हूँ तो एक नया लेयर इंसर्ट करने की हमें ज़रूरत पड़ती है, राइट ना। अगर इमेज पे हमें नया लेयर चाहिए तो हम हमेशा यहाँ पे क्लिक करते हैं, लेकिन मैं शॉर्टकट की के साथ करना चाहता हूँ। कंट्रोल शिफ्ट एन प्रेस करूँगा, यहाँ पे देखिए न्यू लेयर करके एक ऑप्शन आ रहा है, इसमें लेयर का नाम देना चाहते हैं दे सकते हैं। लेयर की बाकी प्रॉपर्टीज सेट करके आप इसे ओके कर सकते हैं। और मैंने ऑलरेडी photoshop के tutorial में बताया कि भाई लेयर के साथ क्या क्या नहीं किया जा सकता, लेकिन कंट्रोल शिफ्ट एन ये नया लेयर शॉर्टकट की है उसकी इंसर्ट करने की दोस्तों याद रखिएगा। तो अब ये लेयर ऐड तो कर लिया, इसे सेलेक्ट कीजिए, डिलीट बटन प्रेस कीजिए, डिलीट हो जाता है। लेकिन मुझे इसका डुप्लीकेट बनाना है तो मैं कंट्रोल जे बटन प्रेस करूंगा, कंट्रोल जे लेयर का डुप्लीकेट। ये देखिए यहाँ पे देखिए दो लेयर आ गए। अभी इस लेयर के ऊपर आपको जो चाहिए वो काम करना है तो कर सकते हैं आप। पीछे देखिए एक और लेयर है, तो लेयर के ऊपर लेयर इसी इमेज का लेना है तो आप कंट्रोल जे डुप्लीकेट कर सकते हैं। डिलीट करना है तो उसके ऊपर सिलेक्ट रख के बस डिलीट बटन दबा दीजिए, काम हो जाएगा। अब कंट्रोल एल बटन में प्रेस करूंगा, यहाँ पे लेवल्स आ जाएंगे। लेवल में क्या बताता है, बेसिकली आपको बताता है कि यहाँ पे आरजीबी में रेड कलर कहाँ कहाँ पे कैसा है। यहाँ पे रेड कलर का कस्टमाइजेशन बताता है, और अगर आप उसे लेफ्ट में ले लोगे तो रेड कलर बढ़ेगा और राइट में लोगे तो रेड कलर इमेज के ऊपर का रिड्यूस करेगा पूरा का पूरा। वैसे अगर आप ग्रीन कलर के साथ करना चाहते हैं, इमेज का ग्रीन कलर रिड्यूस गायब और रेड कलर रखना चाहते हैं, तो इमेज से ग्रीन कलर अगर हटा देते हैं तो रह गया कौन सा, रेड और ब्लू कलर। और रेड और ब्लू कलर आपको यहाँ पे दिखाई देगा पूरा पूरा रेड और ब्लू ही दिखाई देगा, दोनों का कॉम्बिनेशन। जब ग्रीन कलर हाई आता तो इस तरह से, तो कलर लेवल्स आप एडजस्ट कर सकते हैं कंट्रोल एल बटन से, याद रखिए दोस्तों। दैट्स इट. अब आगे की शॉर्टकट की ये है कि भाई कलर लेवल ऑटोमेटिक करना है तो कंट्रोल शिफ्ट एल जैसे आप प्रेस करोगे ऑटो लेवल हो जाता है। ये देखिए ऑटो लेवल। अगर मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, कंट्रोल एल करता हूँ तो यहाँ पे आपको लेवल्स करना पड़ रहा है कि भाई इधर ले लो उधर ले लो, अच्छा दिखाई देगा जैसे आपको कलर लेवल लगता है। लेकिन आप कंट्रोल शिफ्ट एल करते हो तो ऑटो लेवल होता है। ध्यान से ज़रा देखेंगे तो कंट्रोल शिफ्ट एल, राइट, अगर आप ध्यान से देखें कंट्रोल शिफ्ट एल, देखिए वहाँ पे चेंजेस हो रहा है। कंट्रोल जेड अंडू, थोड़ा सा चेंजेस आपको वहाँ पे नजर आएगा कंट्रोल शिफ्ट एल से। अब कंट्रोल बी से आप कर सकते हैं कलर को बैलेंस। ये कंट्रोल बी प्रेस करने के बाद ये डायलॉग बॉक्स आता है, यहाँ से आप कलर कम ज़्यादा वही चीज़ें हैं। मजेंटा कलर के साथ या ग्रीन कलर के साथ कुछ करना है, येलो कलर के साथ कुछ करना है या ब्लू कलर के साथ, बस पॉइंटर को इधर उधर लेके जाइए कंट्रोल बी प्रेस करने के बाद। या फिर नेक्स्ट शॉर्टकट की मैं बताऊं कि कंट्रोल शिफ्ट बी बटन से ऑटो कलर हो जाता है, लेकिन ये थोड़ा सा इफेक्ट दिखाता है। अगर आप ध्यान से देखोगे कंट्रोल शिफ्ट बी प्रेस करो, ये देखिए control Z, control shift B, control Z, ये control shift B auto colour balance है और कंट्रोल बी से आपको कलर बैलेंस मिल जाता है। अब आगे की शॉर्टकट की है कंट्रोल एम कर्व्स, लेकिन इसके ऊपर कर्व्स अप्लाई करके कुछ मतलब नहीं, ऑलरेडी ये ब्राइट दिख रहा है। अच्छा मैं मेरी इमेज लेता हूँ और कंट्रोल एम प्रेस करके यहाँ पे कर्व्स ओपन करो, कंट्रोल एम प्रेस करके। अब देखिए इस इमेज के ऊपर इक्वली मैं ब्राइटनेस बढ़ाना चाहता हूँ पूरा पूरा, तो मैं ये कर्व को थोड़ा सा ऊपर, ये कर्व दिखाई दे रहा है ना, यहाँ पे फोकस कीजिए, मेरा माउस पॉइंटर इधर है, तो यहाँ पे मैं कर्व को थोड़ा सा ऊपर लेके जा रहा हूँ और इमेज के ऊपर इक्वली ब्राइटनेस बढ़ रहा है और काफ़ी अच्छा लगता है। अगर आप एक ही जगह पे ब्राइटनेस बढ़ाओगे तो मतलब नहीं होता है। और डायरेक्टली ब्राइटनेस और कॉन्ट्रास्ट से बढ़ाओगे तो वो भी अच्छा नहीं लगता है। तो ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है अभी, राइट। तो ये मेरी इमेज आपको यहाँ पे क्लियर दिखाई दे रही है अभी। कंट्रोल जेड से देखिए कैसा लग रहा था और कंट्रोल शिफ्ट से देखिए कैसा हो रहा है, मतलब अंडू कर दिया मैंने। ये कंट्रोल एम से किया मैंने, कंट्रोल एम से कर्व आता है, दोबारा दिखाता हूँ मैं। कंट्रोल एम बटन प्रेस कीजिए, कर्व्स का एक डायलॉग बॉक्स आता है, उसमें बस इस पॉइंट को प्रॉपरली धीरे धीरे करके ऊपर लेके जाना है इस वाले पोर्शन पे। तो आप देख पाएंगे कि इमेज के ऊपर कितना ज़्यादा फर्क, उसमें से ब्लैक पूरा का पूरा रिड्यूस हो रहा है एंड इमेज एक काफ़ी अच्छी तरह से नज़र आ रही है। तो कंट्रोल एम याद रखिएगा दोस्तों। अगर मैं इस इमेज को ब्लैक एंड व्हाइट करना चाहता हूँ तो कंट्रोल शिफ्ट यू प्रेस करूंगा। ओहो, ब्लैक एंड व्हाइट, एक शॉर्टकट की से ब्लैक एंड व्हाइट अंडू कर दो, कंट्रोल शिफ्ट यू से, राइट, डायरेक्टली आप ब्लैक एंड व्हाइट कर सकते हैं। और इसमें मैं कलर चेंजेस करना चाहता हूँ, इसमें नहीं करूंगा मैं, ये वाली इमेज पे करता हूँ क्योंकि यहाँ पे इमेज थोड़ा सा डार्क कलर में दिख रहा है। तो इसमें मैं प्रेस कर रहा हूँ अभी कंट्रोल यू प्रेस करूंगा। कंट्रोल शिफ्ट यू से वो सेचुरेट हो रहा था, मतलब पूरा ब्लैक एंड व्हाइट जैसे होता है वैसे। कंट्रोल यू से ह्यूज एंड सैचुरेशन आता है, जिसमें आप यहाँ पे ये देखिए ह्यूज एंड सैचुरेशन में आप यहाँ पे बस मूव कीजिए, इस कलर वाले इमेज पे आपको तुरंत इफेक्ट दिखाई देगा। भाई क्या चेंजेस हो रहे दिखाई दे रहा है। ओहो, पूरी पिंक पिंक कलर में हो गया, पर्पल कलर में चला गया और ब्लू कलर में, या फिर ये देखिए अलग अलग कलर में यहाँ पे ह्यूज कम ज़्यादा करने से होता है, सैचुरेशन कम ज़्यादा करने से ये सैचुरेट हो जाता है। तो आपको इमेज जो पसंद आ रही है, जैसे पसंद आ रही है वैसे इफेक्ट में आप यहाँ पे ला के रख सकते हैं। कंट्रोल यू कमाल का ऑप्शन है, ह्यूज एंड सैचुरेशन ज़रा करके देखिए photoshop में, अब तक नहीं किया तो control U, control shift U press करते हो तो ये सैचुरेट हो जाता है, राइट। अब आगे की शॉर्टकट की तरफ बढ़ते हैं। अब इस इमेज को मुझे इन्वर्ट करना है तो कंट्रोल आई बटन प्रेस कीजिए। ओ my God, भूत दिख रही है ये तो, कंट्रोल जेड कीजिएगा भाई, डर गया मैं तो। कंट्रोल आई से भूत मतलब इन्वर्ट हो जाता है। कंट्रोल आई याद रखिए, कंट्रोल जेड कर लीजिए इसे, कंट्रोल आई से इन्वर्ट करना है। अच्छा, आपने बहुत कुछ काम कर लिया, अब इमेज को सेव करना है तो कंट्रोल एस बटन से आप इमेज को सेव कर सकते हैं, वो तो आपको पता ही होगा, कंट्रोल एस से सेव होता है। कंट्रोल अल्ट शिफ्ट एस से सेव एज होता है, मतलब यहाँ पे हम सेव फॉर वेब करते हैं, कंट्रोल अल्ट शिफ्ट एस। इससे क्या होता है, सेव फॉर वेब करना क्यों होता है, बहुत सारी बार हम इमेज एडिट करते हैं और उसका एक्सटेंशन हमें बदलना है, तो यहाँ से एक्सटेंशन तो बदल ही सकते हैं। जैसे आप यहाँ से J P G, G I, P N G सारी चीज़ें रख सकते हैं, साथ ही में यहाँ पे आप इसकी क्वालिटी कम करके इसकी साइज़ भी कम कर सकते हैं। क्या होता है कि एक एग्जांपल ले लो, मुझे पासपोर्ट साइज़ का इमेज है, ये वाला इमेज लेता हूँ मैं, इसे एक पर्टिकुलर साइज़ में मुझे रखने के लिए बोला गया है, इसे बोला है कि 10 के बी के नीचे चाहिए, तो आप इसे डायरेक्टली सेव नहीं करेंगे, कंट्रोल अल्ट शिफ्ट और एस बटन प्रेस करेंगे, याद रखिए कंट्रोल शिफ्ट एस। और उन्होंने बोला 10 के बी के नीचे चाहिए, तो ये कितना आ रहा है देखिए 252 के बी आ रहा है। यहाँ पे देखिए जेपीजी की साइज़ आ रही है, मैं फोकस भी कर लेता हूँ, ये देखिए 252। तो यहाँ पे जेपीजी रखा है हमने और यहाँ पे क्वालिटी एक ऑप्शन दिखाई देता है, जिससे आप क्या कर सकते हैं, इसकी क्वालिटी कम करेंगे तो उसकी साइज़ भी यहाँ पे कम हो जाएगी। तो आपको 50 एम बी से नीचे बोला है, 10 एम बी से नीचे बोला है, आप यहाँ पे क्वालिटी कम करके यहाँ पे उसकी साइज़ लेके आ सकते हैं। ये देखिए ये अभी हो गया 50 के बी के नीचे, 49 के बी। तो ये कंट्रोल अल्ट शिफ्ट या एस, ये शॉर्टकट की याद रखिए, लंबी है लेकिन काम की है। Control alt shift S save for web.
कंट्रोल एस से सेव होता है और कंट्रोल शिफ्ट एस से सेव एज होता है। इस इमेज को डुप्लीकेट सेव करना है तो कंट्रोल शिफ्ट एस, ये भी शॉर्टकट की याद रखिए। मुझे इसका डुप्लीकेट सेव करना है, कंट्रोल शिफ्ट एस। और कौन से फॉर्मेट में सेव करना है, जेपीजी या फिर अलग अलग फॉर्मेट यहाँ पे आपको मिलते हैं, वो आप यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं, पीएनजी या फिर जीआईएफ या फिर BMP, it's up to you again. So control S save, control shift S save as और control alt shift S save for web, जिससे हम इमेज की क्वालिटी को एडजस्ट कर सकते हैं। तो अब मैंने यहाँ पे एक इमेज ओपन कर ली है जहाँ पे मैं रेक्टेंगल लेके एक कलर फिल करना चाहता हूँ, कि यहाँ पे एक स्ट्रिप डालना चाहता हूँ जिसमें कुछ मैं लिखना चाहता हूँ, तो मैंने एक रेक्टेंगल लेके ड्रॉ कर लिया है। अब मैं यहाँ पे कलर फिल करना चाहता हूँ। तो कलर फिल करने के लिए यहाँ पे मैंने कलर ऑलरेडी सिलेक्ट किया येलो, जो कि यहाँ पे दिख रहा है फोरग्राउंड में। तो मैं अल्ट डिलीट बटन प्रेस करूँगा, ये देखिए अल्ट डिलीट से फोरग्राउंड कलर फिल होता है, लेकिन मैं व्हाइट कलर फिल करना चाहता हूँ तो येलो हो गया, तो मैं कंट्रोल डिलीट बटन प्रेस करूँगा। व्हाइट कहाँ से आ गया, ये देखिए ना इसके पीछे जो व्हाइट कलर है, मतलब बैकग्राउंड का कलर फिल करना है तो कंट्रोल डिलीट, और फोरग्राउंड का कलर करना है तो alt delete, alt delete, foreground colour, control delete, background colour. यहाँ पे उस स्ट्रिप में कलर फिल होते हुए आपको दिखाई दे रहा है। और अगर मैं इन कलर को स्विच करना चाहता हूँ, मतलब मैं चाहता हूँ कि भाई ये कलर यहाँ पे स्विच करूँ, ये फोरग्राउंड का बैकग्राउंड में जाए, बैकग्राउंड का फोरग्राउंड में आए, तो एक्स बटन प्रेस करूँगा। ये देखिए एक्स, जैसे मैं एक्स प्रेस करूँगा ना, एक्स खाली एक्स प्रेस करना है कीबोर्ड पे, तो आगे कलर पीछे, पीछे कलर आगे, आगे कलर पीछे, पीछे कलर आगे, तो आगे पीछे आगे पीछे। अगर ऐसा करना है तो एक्स बटन याद रखना है। अल्ट डिलीट से फिल कलर हो जाएगा फोरग्राउंड वाला। अगर आप एक्सप्रेस करते हो, वही आप अल्ट डिलीट से अभी देखिए व्हाइट कलर फिल हो गया है, यहाँ पे व्हाइट आ गया ना, एक्सप्रेस कर दिया ना आपने, आगे पीछे कलर कर सकते हैं आप, राइट। आगे की शॉर्टकट की है F7। अगर आप F7 press करते हो तो होता क्या है, ये जो लेयर पैनल दिख रहा है वो गायब होता है। ओहो, अगर आपसे यहाँ से क्लोज हो गया, F7 press करो तुरंत ला सकते हैं। देखिए F7, ये लेयर पैनल, लेयर पैनल हमें बहुत ज़रूरी होता है काम करने के लिए photoshop के अंदर। जब भी आप photoshop में कुछ भी काम करते हो तो लेयर पैनल अच्छे से आपको आना चाहिए, और ये मैंने मेरे कोर्स में एक्सप्लेन किया है। दोबारा बता देता हूँ, Learn More Pro dot com पे हमारा photoshop का कोर्स है, जाके ज़रूर चेक कीजिए। Learn More App या Learn More Pro dot com, description में लिंक दी है, राइट। और F7 press करने से ये लेयर आप हाइड और शो कर सकते हैं। अगर मुझे पूरे के पूरे ऑप्शन हाइड करने हैं यहाँ के जितने भी है, जैसे ऑप्शन बार, ये वाला टूल बॉक्स एंड ऑल, तो टैब बटन कीबोर्ड पे प्रेस करो, गायब। ओहो, सारे के सारे ऑप्शन, खाली इमेज रहेगी। Tab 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 tab, right, इस तरह से। और मैं इमेज को फुल स्क्रीन करना चाहता हूँ तो एफ बटन प्रेस करूंगा, एफ, देखिए फुल स्क्रीन, फिर से एफ, फुल स्क्रीन, फिर से एफ, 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 तीन बार प्रेस करना है। एफ करेंगे तो इस तरह का फुल स्क्रीन आता है, फिर से एफ प्रेस करोगे तो पूरा का पूरा टूल बार गायब हो जाता है, ब्लैक स्क्रीन के साथ आएगा। फिर से एफ प्रेस करोगे तो फुल स्क्रीन इस तरह से आ जाएगा। तो एफ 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 ये तीन बार प्रेस करोगे तो फुल स्क्रीन के अलग अलग व्यूज आपको देखने मिलते हैं। अच्छा, अगर आपने यहाँ पे कोई ब्रश टूल लिया, जैसे ये ब्रश टूल लिया और इसकी प्रॉपर्टीज आपको देखनी, मतलब आप राइट क्लिक करके ब्रश के अलग अलग साइज ऑप्शन देखते हैं ना, तो आप F5 बटन से उस ब्रश प्रॉपर्टीज को ओपन कर सकते हैं। देखिए F5 बटन से ब्रश प्रॉपर्टीज आ जाती है। कौन सा बटन प्रेस करना है, देखिए हमारे पास मूव टूल सिलेक्टेड है, मैं F5 बटन प्रेस करूंगा तो भी ब्रश आता है, लेकिन यहाँ पे ब्रश कोई सिलेक्टेड ही नहीं आ रहा है क्योंकि ब्रश टूल नहीं लिया है। तो आप ब्रश टूल लेते ही ये हाईलाइट होता है, याद रखिए। तो इसलिए ब्रश टूल सेलेक्ट रखो और फिर F5 button press करो ब्रश प्रॉपर्टीज ओपन करने के लिए। भाई कौन सा ब्रश आपको चाहिए और कौन से ब्रश से आप दांत घिसने वाले हो? नहीं सॉरी मजाक कर रहा हूँ, कौन से ब्रश से आप पेंटिंग, ये ब्रश पेंटिंग वाला है, दांत साफ करने वाला नहीं है। ओके, मजाक कर रहा था। अब मैं यहाँ पे F9 press करूंगा, नेक्स्ट शॉर्टकट की मैं F9 में मैं दिखा रहा हूँ कि यहाँ पे हिस्ट्री ओपन हो जाता है। मतलब इस इमेज के साथ आपने अब तक क्या-क्या किया है वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे हिस्ट्री में मिल जाएगी आपको। ये दिखाई दे रहा है हिस्ट्री में आपने कलर फिल किया था, ये देखिए ये एक एक स्टेप हिस्ट्री में पूरी की पूरी यहाँ पे रिकॉर्ड हो जाती है। आप क्लिक करते हो स्टेप के ऊपर तो दिखाएगा कि भाई इस स्टेप पे क्या किया था, इस स्टेप पे क्या किया था, आपने फिल कलर किया था ना। तो हिस्ट्री आपको बताता है आपका F9 tool bar, F9 button. तो F9 से हिस्ट्री टूल बार आता है और हिस्ट्री टूल बार में आप आपकी हिस्ट्री देख सकते हैं, इमेज के साथ आपने क्या-क्या काम किया है। हिस्ट्री, राइट, आपने अगर किसी को काम दिया तो उसकी हिस्ट्री देखने के लिए आप F9 press करके देख सकते हैं दोस्तों। तो चलिए अभी हिस्ट्री टूल तो हमने देख लिया, अब टेक्स्ट के साथ कुछ टूल देखते हैं। जैसे कि आपने यहाँ पे टेक्स्ट टूल से कुछ टाइप कर लिया, जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया और टाइप कर लिया, भाई टाइप कर लिया learn more pro, okay learn more pro. अब ये टेक्स्ट थोड़ा सा कलर चेंज करना चाहूँगा, मैं यहाँ पे ब्लैक कलर रख देता हूँ। तो ये जो मैंने टेक्स्ट टाइप किया बड़ा आ गया, मैं छोटा करना चाहता हूँ तो मैं छोटा कैसे करूँगा, कंट्रोल ए सिलेक्ट होगा ये, कंट्रोल शिफ्ट लेस देन, याद रखिए control shift less than text की साइज कम करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट लेस देन, और बढ़ाने के लिए वही control shift greater than, right, control shift less than और कंट्रोल शिफ्ट ग्रेटर देन से आप टेक्स्ट की साइज कम ज़्यादा कर सकते हैं। कंट्रोल शिफ्ट लेस देन, ये देखिए साइज कम होती जा रही, कम होती जा रही, कम होती जा रही, ग्रेटर देन से बढ़ती जाएगी, राइट। अब मैंने वो टेक्स्ट डिलीट कर लिया और मैंने यहाँ पे टेक्स्ट स्मॉल में लिख रहा है, जैसे ये स्मॉल में लिखा है, मैं कैपिटल करना चाहता हूँ तो मैं इसे सिलेक्ट करूंगा कंट्रोल ए से और कंट्रोल शिफ्ट के बटन से। यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, स्मॉल लेटर का कंट्रोल शिफ्ट के बटन से कैपिटल होता है, फिर से कंट्रोल शिफ्ट के कीजिए स्मॉल, कंट्रोल शिफ्ट के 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 के, स्मॉल भी होता है कैपिटल भी होता है। तो अब आगे की शॉर्टकट कीज के लिए मैंने कुछ और इमेज ओपन कर ली, जैसे ये वाली, और इसमें मैंने ये वाला लोगो मेरा यहाँ पे रख दिया, लेकिन ये लोगो मुझे क्या करना है, थोड़ा सा यहाँ पे लाइट कलर में कर देना है। तो मैं क्या करूँगा, ओपेसिटी कम करनी बेसिकली मैं इसको सिलेक्ट करूँगा और बस कीबोर्ड पे टू प्रेस करूँगा। देखिए ट्वेंटी परसेंट आ गया, three, thirty percent, four, forty percent, five, मैं अलग अलग सिक्स, सेवन, एट, नाइन इस तरह से देखूंगा। ये देखिए जैसे मैं यहाँ पे प्रेस करूँगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं ओपेसिटी कम ज़्यादा हो रही है। जो भी शॉर्टकट की आप, आप वन प्रेस करो, टू प्रेस करो, यहाँ पे वो शॉर्टकट कीज आपको दिखाई देगी। वन टू थ्री फोर आप प्रेस करते हो तो ये देखिए फाइव प्रेस किया, फिफ्टी, सिक्स प्रेस किया, सिक्सटी, सेवेंटी, सिक्सटी फोर, अलग अलग आ रहा है, दिखाई दे रहा है। यहाँ पे तो आप जो चाहिए वो अलग अलग ओपेसिटी यहाँ पे रख सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे प्रेस करते हो वो आप देख सकते हैं भाई वहाँ पे क्या चेंजेस हो रहा है, राइट। इस तरह से आप यहाँ पे ओपेसिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं डायरेक्टली विदाउट माउस। आपको बस क्या करना है, टाइप करना है कीबोर्ड के ऊपर 99 टाइप किया 99 डायरेक्टली। आपको इस लेयर को सिलेक्ट रखना ज़रूरी है, आपको और कुछ करना नहीं, मतलब ये लेयर वन सिलेक्ट होना चाहिए जिसपे आपका ये लेयर है, अलग से इमेज डाला है। बस ओपेसिटी कम ज़्यादा करने के लिए कीबोर्ड पे बस नंबर टाइप करना है। आपने 99 टाइप किया, ये देखिए 99 ओपेसिटी आ गया। अभी इस वाले शॉर्टकट की को दिखाने के लिए मैंने एक नई इमेज ओपन कर ली जिसमें मेरे पास बहुत सारे लेयर है और हमें क्या करना पड़ता है, बहुत सारी बार बहुत सारे लेयर लेने पड़ते हैं, लेकिन अभी इन लेयर का काम हो गया, इमेज बहुत हेवी हो जाती है ना, तो photoshop भी कभी कभी प्रॉपर नहीं चल सकता अगर आपका रैम प्रॉपर नहीं ग्राफिक नहीं है तो ज़्यादा लेयर होने के बाद तो लेयर को मर्ज करना अच्छी बात होती है वहाँ पे। तो अभी जिन लेयर को मुझे मर्ज करना है सपोज़ मुझे लेयर टू थ्री फोर तो मैं इसे सेलेक्ट करूँगा कंट्रोल ई करके एक एक प्रेस करके इन्हें मर्ज करूँगा। लेकिन मैं सारे लेयर को एक साथ मर्ज करना चाहता हूँ तो मैं कंट्रोल ई नहीं कंट्रोल शिफ्ट ई प्रेस करूँगा। सारे लेयर मर्ज हो गए और इससे बेनिफिट क्या होगा कि उतना वर्कलोड कम हो जाएगा हमारी उस फ़ाइल का। ये देखिए ना, अभी ये एक ही लेयर में हो गया। लेकिन एक लेयर में कर दिया तो एक बात याद रखो कि आप ये न्यूज़ कोर्स की जगह अभी दूसरा कुछ लिखना चाहते हो तो आपको इसे पूरा ओवरलैप करना पड़ेगा, ये हटा नहीं सकते क्योंकि ये लेयर नहीं है। अगर आप इसे अंडू कर देते, ये सब अंडू रहेगा अलग अलग रहेगा तो आप इसे हटा सकते लेयर को, राइट? एक एक करके इसे हटा सकते हैं, हाइड कर सकते, शो कर सकते, वो आपके ऊपर रहेगा। और हम इसका बेनिफिट एक और कर सकते कि भाई अगर हमारे पास अलग अलग लेयर है तो ये थोड़ा सा आगे लेना है। सपोज आपको क्या करना है, ये येलो स्ट्रिप आपने यहाँ पे ऊपर रख दी लेकिन ये पीछे चली गई है, टेक्स्ट भी पीछे चला गया तो इसे आगे लेना है तो आप प्रेस कर सकते हैं कंट्रोल शिफ्ट, याद रखिए control shift open square bracket. आपको किसी भी टेक्स्ट को, जो भी टेक्स्ट और लेयर को आगे लेना है, सपोज इस टेक्स्ट को आगे लेना है, कंट्रोल शिफ्ट ओपन, ये देखिए टेक्स्ट आगे आ गया। येलो स्ट्रिप पे क्लिक कीजिए, कंट्रोल शिफ्ट ओपन ब्रैकेट, ये आगे आ गया। लेकिन ये टेक्स्ट पीछे जा रहा है अभी उसके, तो कंट्रोल शिफ्ट ओपन ब्रैकेट, याद रखिए कंट्रोल शिफ्ट ओपन ब्रैकेट आगे लेने के लिए और कंट्रोल शिफ्ट क्लोज ब्रैकेट पीछे, देखिए पीछे चला गया, कंट्रोल शिफ्ट ओपन ब्रैकेट आगे लेने के लिए। तो control shift open bracket bring to front and control shift close bracket send to back. मतलब कोई भी लेयर अगर ये देखिए ये लेयर पीछे चला जा रहा है तो कंट्रोल शिफ्ट ओपन ब्रैकेट से आप आगे ले सकते हैं, कंट्रोल शिफ्ट ओपन ब्रैकेट से पीछे भेज सकते हैं, राइट। या फिर आप खाली एक एक पीछे भेजना चाहते हैं, मतलब पूरा पूरा पीछे नहीं भेजना चाहते, थोड़ा सा पीछे भेजना चाहते हैं, यानी कि एक एक इमेज, जैसे कमिंग सून है, कमिंग सून थोड़ा आगे लेना चाहता हूँ मैं, आ, तो कंट्रोल ओपन स्क्वायर ब्रैकेट में दबाऊंगा। ये देखिए अभी मैं क्या बताता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ क्या हो रहा है। अगर मैं इसे control square bracket open square bracket दबाऊंगा तो ये पीछे चला गया मेरे भी, दिखाई दे रहा है ना मेरे भी। तो कंट्रोल ओपन स्क्वायर ब्रैकेट एक एक करके ये आगे आ जाएगा, ओपन स्क्वायर, कंट्रोल शिफ्ट नहीं, कंट्रोल ओपन स्क्वायर ब्रैकेट, तो ये देखिए आगे आएगा, कंट्रोल ओपन स्क्वायर ब्रैकेट, ये देखो आगे आ रहा है पूरा। तो एक एक करके आप आगे पीछे ले सकते हैं। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं राइट साइड में कंट्रोल स्क्वायर ब्रैकेट से क्या हो रहा है, ओपन स्क्वायर ब्रैकेट और क्लोज स्क्वायर ब्रैकेट से वो लेयर ऊपर नीचे चला जाता है। ओपन स्क्वायर ब्रैकेट करेंगे तो ऊपर आएगा, क्लोज स्क्वायर ब्रैकेट तो सेंड टू बैक हो जाएगा। तो ये शॉर्टकट की बहुत काम की होती है जब आप काम करते हैं। सपोज आपने कोई नया टेक्स्ट लिया और वो टेक्स्ट पीछे जा रहा है तो आप control shift open bracket press करो, वो टेक्स्ट डायरेक्टली आगे आ जाएगा, राइट। आपको ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब ये देखो ये पीछे चला गया, मैं control shift open bracket press करूँगा, ये आगे आ गया। तो इस तरह से आप कर सकते हैं दोस्तों, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं photoshop के अंदर। इतनी सारी shortcut keys मैंने बताई। साथ ही में किसी भी टूल की shortcut keys अगर आपको जाननी है तो आप उसके ऊपर माउस पॉइंटर रखोगे, जैसे ये मूव टूल लेने के लिए वी है, यहाँ पे रखने के लिए क्या है सिलेक्शन, रेक्टेंगल सिलेक्शन टूल के लिए एम है। तो यहाँ पे shortcut keys आपको पता चल जाती है, बस माउस पॉइंटर उसके ऊपर रखोगे तो कौन सा टूल कौन सी शॉर्टकट की से एक्सेस होता है वो तो सामने आपको दिखाई देता है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। जो shortcut keys नहीं दिखती वो मैंने बताई, लेकिन बाकी सारी शॉर्टकट कीज़ देख के आप यहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं कि भाई कौन से टूल के लिए क्या शॉर्टकट की। माउस पॉइंटर रखो, उस टूल का शॉर्टकट लिख के आ रहा है एस, तो एस प्रेस करो, इस पर माउस पॉइंटर रखो, सी प्रेस करो, क्रॉप आ जाएगा, इस पर पॉइंटर रखो, वी प्रेस करो, इस पर माउस पॉइंटर रखो, एम प्रेस करो, सिलेक्शन आ जाएगा। तो आप इनको कीबोर्ड के शॉर्टकट की से भी एक्सेस कर सकते हैं। तो photoshop में एक्सपर्ट बनाया तो कीबोर्ड की शॉर्टकट कीज़ आपको जाननी ज़रूरी है। तो चलिए मैंने ढेर सारी शॉर्टकट कीज़ बताई और ये सारी शॉर्टकट कीज़ अगर आपको डाउनलोड करनी है, जैसे कि यहाँ पे मैंने एक PDF बनाया, ये सारी सारी शॉर्टकट कीज़ आपको चाहिए तो आप एक काम कर सकते हैं, हमारे Learn More App की लिंक डिस्क्रिप्शन में हमने दी है, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में। आपको बुक सेक्शन और ई बुक सेक्शन मिलेगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही में हमारा YouTube guide course newly launch हो गया है, जिसके ऊपर अभी ऑफर चल रहा है। सो सौ स्टूडेंट के लिए बीस लोगों ने इनरोल भी कर लिया है, सौ स्टूडेंट के लिए हज़ार रुपये ऑफ है, तो आप इसे भी इनरोल कीजिएगा। हमारी लर्न मोर इंडिया नाम की एक वेबसाइट है, जिसके ऊपर हमारी जितनी भी वेबसाइट और चैनल्स हैं ना, उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे रहा हूँ, एक बार चेक कर लेना ज़रूर, आपको कुछ ना कुछ नया सीखने मिलेगा। और ये तो फ्री में है, यहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट फ्री में मिलती है, जैसे कि आप देख सकते हैं photoshop की ऑनलाइन टेस्ट, टैली ऑनलाइन टेस्ट, आप यहाँ पे खुद ट्राई कर सकते हैं। एक बार learn more India dot in website पे जाकर देख लेना, learn more pro dot com या फिर यूट्यूब चैनल, सारे चैनल के लिंक्स हमने यहाँ पे दिए और चैनल्स भी यहाँ पे सामने आपकी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहे हैं। So thank you very much for watching this video. मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सीखते रहो, सिखाते रहो। Bye bye.